जय मसीह की। मसीह परिवार, एक बार फिर पिछले सप्ताह की तरह मैं एक बार फिर हाजिर हूँ आपके समक्ष और एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय लेकर आज, जिसका विषय है प्रेम का सिद्धांत। इसके बारे में और जान जानने से पहले क्यों ना हम प्रार्थना करें और पवित्र आत्मा की अगुवाई के द्वारा इस विषय को हम आगे बढ़ाएंगे। धन्यवाद पिता परमेश्वर, जैसे हम इस इस वचन के द्वारा आज इस इस जगह को, इस समय को शुरुआत करते हैं आप आपके वचन को लेकर, और जैसे ही इस वचन को हम एक दूसरे के साथ बांटेंगे और उस पर विषय करेंगे, हमें विश्वास है पवित्र आत्मा इस जगह पर इस समय मेरी अगुवाई करेगा और जो भी मेरा वचन है, जो भी मेरे मुख से निकलेगा वो मैं नहीं बल्कि पवित्र आत्मा के द्वारा होगा। और मुझे विश्वास है कि हर एक भाई बहन, विश्वासी भाई बहन के मन को छुएगा और हृदय को छुएगा और ये जो वचन है ये बहुत ही लाभदायक वचन है सुनने के लिए। धन्यवाद पिता परमेश्वर, जैसे हम आपके वचन के द्वारा चलते हैं, हमें विश्वास है कि आज का जो शाम, जो इस समय का जो वक्त है, ये बहुत ही सुहाना होगा। इस वचन को, इस समय को आपके सम्मुख देते हैं पवित्र आत्मा के द्वारा यीशु मसीह के नाम से, आमीन, आमीन। धन्यवाद। एक बार फिर आज मैं पिछले सप्ताह की तरह यहाँ मौजूद हूँ और एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय को लेकर, एक वचन को लेकर आ, आज मैं कुछ बातें करना चाहता हूँ और वो वचन है प्रेम का सिद्धांत। ये जो प्रेम का सिद्धांत है, ये जो ये प्रेम का नियम कहा जाता है, ये पवित्र शास्त्र में एक बहुत ही अच्छी तरह से हमें सिखलाएगा और जैसे हम आगे जाएंगे इसके विषय में और बातें करेंगे कि प्रेम का जो विषय है, प्रेम का जो सिद्धांत किस तरह से हम इस पर चलते हैं और हर एक वचन के द्वारा ये हमें जो बाइबल है पवित्र शास्त्र में हमें बतलाता है। तो जैसे हम इसको आगे बढ़ते हैं, जो जैसे मैंने कहा कि जो ये प्रेम का नियम है, जो प्रेम का सिद्धांत है, कहा जाता है कि यह नियम हमें ना केवल धार्मिक बल्कि व्यक्तिगत जीवन में भी एक मार्गदर्शन दिखाता है और सिद्धांत का प्रदान करता है। और जैसे कि परमेश्वर ने हमें प्रेम का सबसे बड़ा आदेश दिया है, यीशु मसीह ने कहा कि प्रेम जो क्या है, अपने परमेश्वर को पूरे अपने दिल से, आत्मा से और मन से प्रेम करो और अपने पड़ोसी को अपने समान प्रेम करो। या दो बातें इस प्रेम के नियम में बहुत ही आधारित रखता है और बहुत ही महत्वपूर्ण रखता है। जो जिस विषय में आज मैं बातें करता हूँ, जो जो प्रेम का सिद्धांत है, अगर हम जो और विषय में पढ़ें, जो पवित्र शास्त्र के द्वारा, वचन के द्वारा जो कहा जाता है कि अगर हम यूहन्ना की किताब में पढ़ते हैं फर्स्ट जॉन फोर एट में, तो कुछ इस तरह से कहता है कि हे प्रियो, हम एक दूसरे से प्रेम रखें क्योंकि प्रेम परमेश्वर से है और जो कोई प्रेम करता है वह परमेश्वर से उत्पन्न हुआ और परमेश्वर को जानता है। जो प्रेम नहीं करता वह परमेश्वर को नहीं जानता, क्योंकि परमेश्वर प्रेम है। नए जीवन का जो परीक्षा है वो परमेश्वर ने हमें दिया है कि प्रेम क्या है और किस तरह से हमें परमेश्वर का जो प्रेम है उसमें रहना है और उसमें चलना है। तो जो दूसरा वचन भी हमें कुछ इस तरह से बतलाता है कि आ, हम जानते हैं कि हम मृत्यु से जीवन में पार हो गए हैं क्योंकि हम भाइयों से प्रेम रखते हैं। जो प्रेम नहीं करता वह मृत्यु में बना रहता है। तो अगर इस विषय में अगर हम इस जो जो वाक्य इसकी अगर हम अच्छी तरह से विषय करें तो कहता है कि अगर हम अपने भाइयों से प्रेम ना करें, उनसे बैर करें, तो हम किस तरह से अपने आप को आ, कह सकते हैं कि हम प्रेम में चलते हैं, जो प्यार जो प्रेम हमें मसीह ने दिया। ये सत्य है कि कि खोज पूर्ण कथन है। वह हमें बताता है कि यदि कोई व्यक्ति प्रेम करता है तो वह परमेश्वर से उत्पन्न हुआ है और उसे जानता है, और यदि कोई व्यक्ति प्रेम नहीं करता है तो उसकी धार्मिक मान्यता को बावजूद वह आत्मिक मृत्यु में रहता है, परमेश्वर से अलग हो जाता है। तो ये जो नियम है ये कहता है कि अगर हमारे अंदर जो प्रेम है वो प्रेम ना हो तो किस तरह से हम अपने खुद अपने आप को या दूसरे लोगों से मेल मिलाप रखते हैं कि बिना प्रेम से एक दूसरे से, जैसे हमने कहा कि प्रेम रखना जो यीशु यीशु मसीह का जो शब्द है कि प्रेम है वो एक सत्य का शब्द है, उसे हम दूसरी किसी और तरह से इस्तेमाल नहीं करते, क्योंकि जो प्रेम है यीशु ने हमें किस तरह से हमें प्रेम हमारे लिए जो प्रेम अपने आप को दिया हमारे ऊपर लेकर। क्योंकि अगर इसके विषय में और हम कहते हैं कि अपने पड़ोसी से प्रेम या प्रेम हर व्यक्ति पर लागू होता है, सिर्फ पड़ोसी ही पर नहीं। हमें अगर हम विश्वासी हैं, विश्वास में चलते हैं, पवित्र शास्त्र के द्वारा जो वचन है, जो विश्वास का वचन है, वो प्रेम का वचन है। अगर हम उस प्रेम के विश्वास में चलते हैं तो सिर्फ ये नहीं कि हम अप, जैसे कहा जाता है सिर्फ अपने पड़ोसी से प्रेम रखो, लेकिन आजकल तो कोई पड़ोसी से प्रेम रखता ही नहीं।
लेकिन अगर हम पवित्र शास्त्र के द्वारा चलें तो हमें हर एक लोग से, जितने भी हमारे आसपास हैं, जो भी हमारे भाई बहन हैं, उन सबसे हमें मेल मिलाप कर रहना है, प्रेम से रहना है। उसी तरह से हम एक दूसरे से प्रेम रख सकते हैं, चाहे वह हमारे परिवार का सदस्य भी क्यों ना हो, दोस्त हो या हमारे विरोधी ही क्यों ना हो। यीशु ने कहा कि हमें अपने पड़ोसी को अपने समान प्रेम करना चाहिए। इसका मतलब यह है कि हमें दूसरों की खुशियों और दुखों में सहजादी सहभागी करनी चाहिए। हमें नफरत, भेदभाव और आसनता से दूर रहकर सच्चे प्रेम और सहानुभूति का एक व्यवहार जो है वो करना चाहिए। तो इसके विषय में अगर हम और कहते हैं तो ये बहुत ही सही रूप से कहा जाता है कि जो प्रेम है, अगर हम वचन ही के द्वारा चलते हैं तो यदि यहाँ प्रेम के लिए प्रयुक्त सुहानी शब्द जो समझ में ना होती तो इन अशुद्धों को समझना कठिन होगा, क्योंकि हम एक निश्चित प्रेम से प्रतीत हैं जो उस व्यक्ति का है जिसका कभी नया जन्म नहीं हुआ। तो और यहाँ प्रेम के लिए ये प्रयुक्त शब्द है। ऐसा लगता है कि यीशु ने इस शब्द को गढ़ा था और जब उन्होंने नए कानून को व्यक्त किया था जो नई स्थिति को निर्मित करने के लिए है। शब्दों में या मैं <clears throat> जो कहता है कि मैं तुम्हें एक नई आज्ञा देता हूँ कि तुम एक दूसरे से प्रेम रखो कि जैसा मैंने तुमसे प्रेम किया है कि तुम भी प्रेम करो। यदि आपस में प्रेम रखोगे तो इसी से सब जानेंगे कि तुम मेरे चेले हो। तो किस तरह से यीशु ने ये बहुत ही सरल में समझाया कि हम कैसे अप, अपने आप को दिखा सकते हैं कि हम यीशु में चलते हैं, यीशु का जो प्रेम है, उसका जो प्यार है, हम उस पर चलते हैं। हम उसी उसी तरह से अपना अपने आप को या किसी को भी दिखा सकेंगे जब हम उस प्रेम पर चलेंगे, उस तरह से चलेंगे जैसे यीशु ने कहा था और उसके चेलों के साथ था, और उसके चेलों ने किस तरह से यीशु का साथ हमेशा हर वक्त दिया है। तो ये ये अगर हम इससे आगे बढ़ते हैं तो ये जानना हमें ज़रूरी है कि जैसे यीशु ने कहा कि मैं तुम्हें एक नई आज्ञा भी देता हूँ। वो आज्ञा क्या है कि एक दूसरे से हमेशा हमें प्रेम रखना चाहिए। और ये प्रेम का शब्द है जो ये बहुत ही गहरा और मानने के लिए है कि यीशु हमारे लिए क्यों अपने आप को बलिदान किया, अपने आप को क्रूस पर चढ़ाया। अगर वो हमसे प्रेम नहीं करता, हमारे लिए वो बलिदान नहीं करता, तो किस तरह से हम कहते कि हम यीशु पर चलते हैं। और यीशु कहता कि प्रेम ही से चलो। जो प्यार मैंने तुमसे किया है उसी प्यार से तुम अपने सच्चे भाई बहनों से भी करो। क्योंकि मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि अगर हम मसीह में विश्वासी हैं, मसीह विश्वासी है और अपने आप को उस जगह पर रखते हैं, कहते हैं कि हम विश्वास करते हैं कि जो पवित्र शास्त्र या बाइबल में लिखा उसी नियम पर हम चलते हैं, तो ये बहुत ही ज़रूरी है कि हम हमारे अंदर वो प्यार, वो प्रेम भी रहना है एक दूसरे के लिए, हर एक भाई बहन के लिए, ना कि खुद अपने लोगों के लिए या अपने परिवार ही के लिए। एक ईसाई ईसाई भाई बहन के ये जिम्मेवारी होता है कि वो किसी जगह पर रहे, वो अपने उस उस रूप को दिखा सकें कि हम यीशु मसीह में बने हैं। हम कैसे अपने आप को यीशु मसीह में बना सकते हैं अगर हमारे अंदर प्रेम ना हो और वो प्रेम हम दूसरे में बांट नहीं सकें। अगर हम दूसरे में प्रेम बांटते हैं और किस तरह से हमें दूसरों से बातें करना है, कैसे हमारा जो जो रहने का सिद्धांत है, जो कुछ हम करते हैं वो किस तरह से रहना और चलना है, ये सब एक बहुत ही मुख्य रखता है हमारे जीवन में कि हम अगर मसीह में बने हैं तो किस तरह से हम उस मसीह जीवन को अपने जीवन में लाते हैं। और फिर अगर हम आगे देखते हैं तो यीशु ने कहा कि एक और शब्द है, ये बहुत ही गहरा शब्द है जिसे कहा जाता है कि यीशु का जो प्रेम है, जो कहता है कि जिसे अगर हम कहते हैं अगापे और फिलियो अगर हम कहते हैं, तो ये बहुत ही <clears throat> बड़ा शब्द है अगापे और फिलियो, जिसका महत्वपूर्ण विषय पर हम अगर हम चर्चा करेंगे तो अगापे और फिलियो जो दर्शाता है, अगापे एक ही ग्रीक शब्द है जो शासक और प्रेम को दर्शाता है और दर्शाता है जिसे हम दर्शनाथ शास्त्र भी कहते हैं कि जीवन के मूलभूत सवालों और मानवीय अभिनव की खोज जो करता है वो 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 एक बहुत गहरा शब्द है जिसे हम अगापे और फिलियो कहते हैं। जैसे यीशु के समय में सामान्य रूप से इस्तेमाल किया जाने वाला यूनानी शब्द जो था वो फिलियो था, जिसका अर्थ है माननीय प्रेम। एक ये जो बहुत गहरा प्रेम है, यीशु के दिनों में जो इस्तेमाल होने वाला सामान्य शब्द था फिलियो था, जिसका अर्थ है मानव प्यार, जिसे माननीय प्रेम भी हम कह सकते हैं। अपने बच्चों के लिए एक माँ का प्यार के रूप में या अपने पत्नी के लिए एक पति जो प्यार का रूप में दिखा सकता है, उसी तरह से अगर हम चलें तो वो प्यार कितना गहरा है ये भी हमें यीशु बतलाता है कि या या जो प्रेम का उस्तित प्रकार था जिसे मनुष्य ने कभी जाना था कि प्रेम का जो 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 शब्द है वो कितना गहरा और उच्च प्रकार के प्रेम के लिए फिलियो से बढ़कर कोई दूसरा शब्द नहीं था। हमारा यह आम मानव प्रेम जो मानव में की सबसे धन्य संपत्ति है और फिर भी सबसे खतरनाक है, या फिलियो प्रेम है जो अगर हम इस पर चलते हैं तो ये एक बहुत गहरा शब्द है जिसे हम फिलियो कहते हैं। वो वो या फिलियो ए प्रेम <clears throat> क्या शब्द है जिसे एक नए मनुष्य में परमेश्वर की अभिषेक है। दूसरा प्राकृतिक मनुष्य था, स्वयं वह केंद्र है जिसके चारों ओर जो फिलियो है वो घूमता है। अगापे का एक नया केंद्र है। अगर हम आगे भी चलेंगे तो इसके विषय में और भी बातें करेंगे कि जैसे हमने कहा कि अगापे और फिलियो का जो शब्द है, इसे जो ये शब्द जिसे हम कहते हैं, इसे समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। इसे हमें अंदर लाना भी बहुत ज़रूरी है कि अगापे और फिलियो का जो शब्द है वो कितना महान्य रखता है हमारे हमारे बीच में और हमें इसके विषय में जानने के लिए। तो और जैसे हम इसके विषय में और भी कहेंगे कि अगापे और फिलियो का जो मतलब है, पवित्र शास्त्र में भी अगर हम पढ़ेंगे तो ये हमें जानना भी बहुत ज़रूरी है कि हर एक वचन जो कहता है वो किस तरह से हमारे अंदर काम करता है। तो उस उसी तरह से यीशु एक नए प्रकार का प्रेम लाता है, एक ऐसा प्रेम जो जो अपना नहीं चाहता। इस प्रकार का प्रेम ही जो परमेश्वर के हृदय स्वभाव का वास्तविक धर्म है, और वो है प्रेम का धर्म, प्यार का धर्म, एक दूसरे से मेल मिलाप का धर्म। जब हम एक दूसरे से मेल मिलाप करते हैं, उसको उसको अपना अपने अपने तरह से अपने स्वरूप में देखते हैं, अगर हम देखेंगे तो उसी तरह से हम एक दूसरे से प्यार भी करेंगे, एक दूसरे से मेल मिलाप करेंगे और जो कुछ भी है हम एक दूसरे से सहानुभूति कर कर बांट भी सकेंगे और ये भी कह सकेंगे कि ये जो प्यार है वो किस तरह से हमें इतना दर्शाता है और बढ़ाता है कि कि आज का कोई अगापे आध्मिक जो शब्द है नहीं हो सकती, ना समझ सकती है, जो इतना जो शब्द जिसे कहते हैं कि अगापे ना केवल परमेश्वर के परिवार की व्यवस्था है, बल्कि यह परिवार का जीवन और आनंद भी है। तो जैसे इस विषय पे हम बातें करते थे और और भी आगे बातें करेंगे कि जो परमेश्वर का प्रेम है और उसका जो विषय है, किस तरह से परमेश्वर ने जो विषय पर बातें की और उसी विषय पर और भी बातें करेंगे कि अगापे ना तो केवल परमेश्वर के परिवार का नियम था, बल्कि यह परिवार का जीवन और आनंद भी था। यह पृथ्वी के सभी तथ्य के धर्मी को तुलना में ईसाई धर्म का अधिक सुंदर बताता था। यह संतों के जीवन को सबसे मधुर जीवन और सभी मानव जाति में सबसे सुगंधित बनाना था, और वो था परमेश्वर का प्रेम जो हमारे अंदर हमेशा होना चाहिए। और परमेश्वर का जो प्रेम है वो हमें, अगर परमेश्वर का जो प्रेम है वो किस तरह से हम अपना जो व्यवहार है, अपने आप को किस तरह से हम एक दूसरे से मेल मिलाप करते हैं, किस तरह से हम एक दूसरे से बातें करते हैं, और किस तरह से परमेश्वर का जो वचन है किस तरह से हम एक दूसरे से बांट सकते हैं। और जब हमारे अंदर वो प्रेम है, वो प्यार है जो मसीह में था, तो भी हम अपने आप को उस जगह पर रख सकते हैं और उस जगह को हम अपने आप को देख सकते हैं कि हम किस जगह पर हैं और हम में उतना सामर्थ्य है और वो प्रेम है कि हम एक दूसरे से मेल मिलाप करें। और जैसा यीशु का प्रेम था, उस यीशु का प्यार था, उसी तरह से हम भी एक दूसरे से प्रेम प्यार करते रहें और हमेशा एक दूसरे के लिए खड़े रहें। तो मुझे विश्वास है कि जो ये जो वचन था आज का, जो भी सुनने वाले हमारे मसीह भाई, हमारे मसीह भाई हैं, उनको ये समझ में आएगा कि जो यीशु का प्रेम था वो किस तरह से था और किस तरह से हमें यीशु का जो प्रेम है उस पर चलना है, उसे अपनाना है, ताकि हम अपने जीवन को सही रूप से और सही रास्ते से उसी तरह ले जा सकते हैं जैसे यीशु हमसे प्रेम करता है और हमें एक सही रास्ता दिया है चलने के लिए, एक जो नया जीवन दिया है। तो हम यहीं पर समाप्त करते हैं और आ, प्रार्थना के साथ अपने पिता को धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद पिता परमेश्वर जो आपने हमारा साथ दिया इस समय। मुझे विश्वास है जो भी वचन था, जो भी शब्द था, जो प्रेम का वचन था, विश्वास है कि वो प्रेम हर एक को हृदय को छुएगा और वो उसी तरह से हम सब उस प्रेम और प्यार में चल सकेंगे जैसा यीशु ने हमें दिया और यीशु आज भी हमारे साथ उसी प्यार और प्रेम में चलता है। धन्यवाद देते हैं पिता इस समय के लिए जो आपने हमें दिया, यीशु मसीह के नाम से, आमीन।
एक बार फिर आपको हम धन्यवाद देते हैं हमारे साथ जुड़ने के लिए। लेकिन सबसे अच्छा उपहार और आशीष जो परमेश्वर देता है वो है अनंत जीवन। वो अनंत जीवन और पाप क्षमा यीशु पर विश्वास करने से ही आता है। तो अगर आप यीशु पर विश्वास करना चाहते हो पूरे हृदय और दिल से, उसको अपना आत्मा देना चाहते हो और आज से उसके पीछे होना चाहते हो, बपतिस्मा लेना चाहते हो, कलीसिया जो, अ, को ज्वाइन करना चाहते हो या उसमें शामिल होना चाहते हो, वो शुरू होता है आज और अभी जब आप इस प्रार्थना को हमारे साथ करोगे। तो हमारे साथ प्रार्थना कीजिए, मन से विश्वास कीजिए और कहिए, दयावान पिता, मैं विश्वास करता हूं तेरे पुत्र यीशु पर। यीशु, तू मेरा प्रभु है, तू मुझे आज मेरे पापों से मुझे क्षमा दिला, मेरे दिल में आ, अपने आत्मा से भर। मैं विश्वास करता हूं कि तू स्वर्ग से आया, मेरे पाप के लिए मरा और तीसरे दिन जी उठा, फिर से आने वाला है। मुझे मदद कर, आत्मा से भर, विश्वास में चला, यीशु के नाम से, आमीन। अगर आपने वो प्रार्थना किया है, मेरा पूरा विश्वास है आप अगर दिल से किया है, आपके सारे पाप क्षमा हुए, आप एक नए जीवन, नए सृष्टि बने हो। तो मैं चाहता हूं अगर आप हमें संपर्क करोगे, हम लोग आपको मदद करना चाहते हैं ये विश्वास के कदम में या विश्वास के जीवन में चलने के लिए। और आपको हम उत्तेजित करते हैं, कलीसिया ढूंढिए, बाइबल को पा-, पाइए, बाइबल पढ़िए और अपने विश्वास में मजबूत बनिए और अपना जीवन यीशु के लिए जिए। धन्यवाद एक बार फिर आप हमारे साथ होने के लिए। परमेश्वर आपको बहुतायत से आशीष दे और ये हमेशा याद रखना कि यीशु मसीह ही प्रभु है।
Learn more from God's Word and send us your prayer request by visiting our website www.jclm.org, or you can like our Facebook page, Jesus Christ is Lord Ministries, to keep up with the Now Word of the Lord for the season. Follow us on Instagram, JCLM Fiji. Better still, subscribe to our YouTube channel, JCLM Fiji, to receive the latest teaching of God from the ministry.